हाय दोस्तों, welcome to the IB Technical Classes. चलिए तो आज हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम के रिगार्डिंग होगा, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछने की बहुत ज़्यादा संभावना बनेगी। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, state and explain the superposition theorem. देखिए जब मैंने स्टार्ट किया था तो पहले मैंने बेसिक से लेकर चला था, फिर उसके बाद मैंने थ्योरम्स पे आया था। तो फर्स्ट मैंने थ्योरम ही बताया था आपका, फर्स्ट जो थ्योरम था वो सुपरपोजिशन थ्योरम था। सुपरपोजिशन थ्योरम देखिए, सुपरपोजिशन थ्योरम में मैंने क्या बताया था आपको कि इसमें क्या किया जाता है कि कोई एक सर्किट होता है और उस सर्किट में आपसे पूछ देगा कि किसी ब्रांच के क्रॉस करंट या वोल्टेज के वैल्यू को बताइए। तो आपको क्या करना होता है इसमें, पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक सोर्स को एक टाइम पर क्या करते हैं, एक्टिव रखते हैं और बाकी सभी सोर्सेज को उसके इंटरनल रेजिस्टेंस से क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। याद आ रहा है सबको कि कोई भी मान के चलिए इस प्रकार से सर्किट होता है, ठीक है, और इधर से कोई वोल्टेज सोर्स लगा हुआ है एक, इधर से इधर से भी मान लीजिए एक करंट सोर्स लगा हुआ है और आपसे पूछ देगा कि इस सर्किट में हमको क्या बताइए, करंट का वैल्यू बताइए। तो क्या करेंगे, तो एक टाइम में हम लोग क्या करेंगे, करंट सोर्स को एक्टिव रखेंगे और उस टाइम में क्या करेंगे, वोल्टेज सोर्स को उसके इंटरनल रेजिस्टेंस क्या इंटरनल रेजिस्टेंस से क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे। और वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो ये शॉर्ट की तरह बिहेव करता है, है ना। और उसी प्रकार जब हम अब इसको शॉर्ट रख के इसके क्रॉस करंट निकालेंगे, इसको एक्टिव रख के, फिर सेकेंड कंडीशन में क्या होता है कि जब हम लोग इसको एक्टिव करेंगे तो क्या होगा कि ये वाला क्या होगा, ये रिप्लेस होगा और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है, जिसके चलते ये क्या हो जाएगा, ये ओपन की तरह बिहेव करेगा, है कि नहीं। ये किस किसकी तरह बिहेव करेगा, ओपन की तरह बिहेव करेगा। तो ध्यान रखना है, ठीक है, ये किसकी तरह बिहेव करेगा, ओपन की तरह, तो ध्यान रखना है। चलिए आगे अगर बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, Kirchhoff's state and explain Kirchhoff's law. अच्छा ये भी देखिए कि सुपरपोजिशन थ्योरम में अगर चार नंबर में पूछ दिया जाए तो कितना लिखना है, ठीक है। तो केवल इसके बारे में लिख लीजिएगा कि ये लीनियर बाइलेटरल और सर्किट के लिए एप्लीकेबल होता है। फिर आप इसके बारे में प्रोसीजर आप लिख लीजिएगा, है ना, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है आपके, क्या लिखना है, केवल प्रोसीजर लिखना है और इसके बारे में थोड़ा बहुत लिख देना है और सर्किट के साथ बनाते हुए लिखना है, ठीक है। लेकिन जब आपका एक्सप्लेन पूरा करने के लिए देगा तो अपने से एक क्वेश्चन भी मान लीजिएगा और उस क्वेश्चन को राइट कर लीजिएगा, ठीक है। क्या कीजिएगा, एक क्वेश्चन बना लीजिएगा अपने से और उस क्वेश्चन के थ्रू ही इसको एक्सप्लेन कीजिएगा, तब आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। ध्यान से आगे दिया है second question, state and explain Kirchhoff's law. बात आई किरचॉफ्स लॉ क्या होता है, तो देखिए ये भी बहुत आसान टॉपिक था, मैंने पढ़ाया भी था आप लोग को। किरचॉफ्स लॉ क्या बोलता था जी, कि किसी भी लूप में वोल्टेज के ड्रॉप के समेशन को क्या बोलते हैं, जीरो बोल, ए, क्या होता है, जीरो होता है। और उसी प्रकार किसी नोड पर Summation of all current incoming या आउटगोइंग के करंट के समेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, जीरो होता है, है ना। या फिर कहेंगे इनकमिंग करंट बराबर आउटगोइंग करंट होता है। ये किरचॉफ्स लॉ ने बताया था, किरचॉफ्स लॉ के रिगार्डिंग आया था। तो यही दो पार्ट में डब, बट गया था। जब किसी लूप के अंतर्गत देखते हैं तो वो क्या होता है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ होता है, किसी नोड पर देखते हैं तो वो किरचॉफ्स करंट लॉ होता है, ठीक है। तो ये आपको लिख देना है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, अपने अनुसार लिखना है। अगर चार नंबर में पूछेगा तो फिर वही प्रोसीजर जैसे सुपर पोजीशन में बताया, और छः नंबर पे पूछेगा तो कैसे लिखना है, एक्सप्लेन कर देना एक क्वेश्चन लेकर अपने, और प्रोसीजर बहुत अच्छे से लिखना है। और भी बात एक कि एग्जाम में जब आप बनाते हो तो दो पेन का यूज़ कीजिए, एक ब्लैक और एक ब्लू। या तो आप ब्लैक से हेडिंग डालिए या ब्लू से हेडिंग डालिए, और लिखिए ब्लू से या ब्लैक से, ठीक है। बात समझ में आया। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखिए, derive a relationship between voltage and current in purely resistive circuit. देखिए एसी सर्किट जब मैंने स्टार्ट किया था तो वोल्टेज के जनरेशन ऑफ वोल्टेज के बाद मैंने बताया था क्या कि आपका वोल्टेज और करंट में क्या होता है, आपका रिलेशन होता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, देखिएगा कि जब मैंने सर्किट बताया था तो हम लोग क्या करते थे कि प्योरली एसी सर्किट में हम लोग क्या करते थे कि एक रजिस्टेंस के अक्रॉस हम लोग क्या करते थे, एसी सोर्स लगाते थे, और इस एसी सोर्स से आपका क्या निकलेगा, एक एसी करंट निकलेगा। तो हम लोग यहाँ से जो वोल्टेज लगाए और ये जो करंट दिए, करंट इससे डेवलप हुआ, तो अब ये करंट किसके क्रॉस फ्लो हो रहा है, तो किसके थ्रू फ्लो हो रहा है, तो रजिस्टर के क्रॉस फ्लो हो रहा है। Only resistor, purely resistive circuit है। तो इसमें हम लोगों ने देखा था कि इस करंट और वोल्टेज के रिलेशन, करंट और वोल्टेज का रिलेशन क्या आता है। फिर इसमें हम लोगों ने फेज एंगल देखा था, इसका पावर फैक्टर देखा था, वेव डायग्राम देखा था, वोल्टेज ट्रायंगल देखा था, है ना। तो सभी आपको ध्यान में रखते हुए ये सभी आपको ध्यान से लिखना है, ठीक है। ज़्यादा क्वेश्चन हार्ड नहीं पूछेगा, आराम से आप लोग लिखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है, एक्सप्लेन द फ्लोइंग। बहुत ईजी है। देखिए आपसे आपसे क्या पूछ देगा कि आपसे दो या तीन नंबर में पूछ देगा, दो दो नंबर एक एक नंबर बनाकर ऐसे कुछ पॉइंट बनाकर दे देगा आपसे कि बोलेगा कि साइकिल को क्या करो, एक्सप्लेन करो। तो क्या आप साइकिल को एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं कि साइकिल क्या होता है, टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड बताइए। तो वहीं एक साइकिल कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है वो टाइम पीरियड होता है। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, तो एक सेकेंड में कितना ऑक्सीलेशन किया वो क्या होता है, हमारा फ्रीक्वेंसी होता है। एम्पलीट्यूड क्या होता है, तो देखो ये वेव फॉर्म में इसका जो मैक्सिमम ये पीक वैल्यू जा रहा है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग एम्पलीट्यूड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। तो इसको आपको लिखना है।
फिर उसके बाद फेज डिफरेंस क्या आया, तो फेज डिफरेंस मैंने बताया था कि मान के चलो ये वोल्टेज का वेव फॉर्म है, तो कोई करंट मान के चलिए अगर इंडक्टिव सर्किट रहते हैं तो करंट क्या होगा, कुछ डिग्री से इसको लैग करके चलेगा। क्या करेगा, कुछ डिग्री से लैग करके, अगर प्योरली इंडक्टिव है तो 90 डिग्री से लैग करेगा। तो इन दोनों के ये जीरो पर है, अगर मान लो ये 90 डिग्री पर है तो इन दोनों का फेज डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, 90 डिग्री, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फेज डिफरेंस बोलते हैं। तो इसके बारे में आपको लिखना है। फिर देखिएगा नेक्स्ट, आगे देखिएगा क्वेश्चन। उसके बाद आपको क्या बताना है, state and explain the resonance condition in series R L C circuit. यानी series R L C circuit में आपको क्या बताना है। Series R L C circuit क्या होता था जी, कि आर का कॉम्बिनेशन, एल का कॉम्बिनेशन और सी के कॉम्बिनेशन होता था, ठीक है। और इसके क्रॉस हम लोग क्या करते थे, एक एसी सोर्स लगाते थे। क्या करते थे, एक एसी सोर्स लगाते थे, जो कि ये आर हो गया, ये एल हो गया और ये सी हो गया। अब इसमें हम लोग रेजोनेंस कंडीशन, इसमें तीन केस चलता था। जब एल ग्रेटर देन सी यानी XL greater than X C चलता था, याद आ रहा है सबको। एक होता था XL less than X C और एक होता था XL equal to X C, और इसी को हम लोग क्या बोलते थे, रेजोनेंस। याद आ रहा है। तो इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। अगर छः नंबर में पूछे तो आपको क्या करना है, रेजोनेंस कर्व बनाना है, फिर उसका डे-, डेरिवेशन करना है कि किस प्रकार से रेजोनेंस अकर होता है, जैसे कि एक्सएल बराबर में एक्सी कर देना है, वहाँ से फ्रीक्वेंसी आप निकाल लीजिए, है ना। तो इसमें भी मैंने बताया था वेव फॉर्म, डायग्राम, ये सभी जो है आप प्रॉपर वे में क्या कीजिएगा, उसको एक्सप्लेन कीजिएगा, ठीक है। तो आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, quality factor, selectivity, resonance frequency in series circuit. फिर वही बात कि क्वालिटी फैक्टर क्या होगा। अब यहाँ पर एक आपको नोटिफाई कर देगा कि आरएलसी के लिए आप क्वालिटी फैक्टर बताइए। तो आरएलसी सीरीज सर्किट के लिए आप बात कर रहे क्वालिटी फैक्टर की, तो क्वालिटी फैक्टर क्या होता था जी, कि एक्सएल बटा आर के रेशियो को हम लोग क्वालिटी फैक्टर बोलते थे, या फिर two pi into maximum energy stored बटा में मैक्सिमम एनर्जी डिसिपिएटेड, यही होता ना क्वालिटी फैक्टर। तो इसको आपको डिफाइन करना है। फिर सेलेक्टिविटी आप डिफाइन कर लीजिए। फिर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी क्या होता था, one upon two pi under root over one by L C, और यही रेडियन में होता तो under root over one by L C होता। याद आ रहा है सबको, कोई हार्ड है? चलिए तो उम्मीद करते हैं ये सभी बनाइएगा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। फिर बोल रहा है define and differentiate between line current and phase current in three phase system, ठीक है, and represent relation between them. क्या बोल रहा है कि जब मैंने लास्ट यूनिट याद कीजिए, लास्ट यूनिट नहीं, आप लोग मेरे पढ़ाने के अनुसार मैंने लास्ट, लास्ट, लास्ट में पढ़ाया था इसको थ्री फेज सिस्टम।
उसमें मैंने आपको बताया था क्या कि एक दो प्रकार के कनेक्शन मैंने बताया था, एक स्टार कनेक्शन, याद आ रहा है सबको, एक मैंने डेल्टा कनेक्शन बताया था। तो मैंने इसमें आपको बताया था क्या कि स्टार और डेल्टा कनेक्शन में क्या होता है कि लाइन और फेज के बीच में दो रिलेशन आ जाता है। क्या मैंने बताया था, दो बीच, दो लाइन के बीच के वोल्टेज को लाइन वोल्टेज बोलते हैं ये, और न्यूट्रल लाइन के बीच के वोल्टेज को फेज वोल्टेज बोलते हैं। याद आ रहा है सबको? तो इसमें मैंने बताया था क्या कि जो ये फेज करंट होता है वही लाइन करंट होता है, ठीक है, लेकिन जो ये फेज वोल्टेज होता है वो लाइन वोल्टेज नहीं होता है। क्यों? क्योंकि स्टार कनेक्शन में जो लाइन वोल्टेज होता है वो root three times of phase voltage होता है। याद आ रहा है सबको? मैंने ये डेरिवेशन भी कराया था, एक्सप्लेन भी किया था। आगे डेल्टा कनेक्शन में मैंने बताया था कि डेल्टा कनेक्शन में क्या होता है कि डेल्टा में क्या होता है कि लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज दोनों सेम होता है। कैसे? देखो ये फेज वोल्टेज हुआ और यही लाइन वोल्टेज हुआ, तो दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। लेकिन देखो ये लाइन करंट हुआ, ये फेज करंट हुआ, तो देखो लाइन करंट दो फेज, दो फेजेज में जाके बढ़ जा रहा है, तो phase current line current equal होगा नहीं, तो ये भी बताया था कैसे होता है, ठीक है। तो यही आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। चार नंबर में आए तो सिंपली डिराइव भी नहीं कीजिएगा, कुछ इसके बारे में लिख दीजिएगा डायग्राम के सही, तो वो आपको नंबर मिल जाएगा। लेकिन छः नंबर में पूछ देगा तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, state and explain the maximum power transfer theorem. देखो फिर वही बात, अब हम लोगों ने थेवेनिन थ्योरम देखा था, है ना। तो थेवेनिन थ्योरम में क्या हम लोगों ने देखा था कि हम लोग जिसके क्रॉस निकालना होता था उसके क्रॉस क्या करते थे, उसको ओपन करके उसके क्रॉस हम लोग वी टी एच और आर टी एच का वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, है ना जी। तो V T H R T H का जो वैल्यू कैलकुलेट कर रहे थे तो आपको याद आ रहा होगा, आपको याद आ रहा होगा जब हम वी टी एच और आर टी एच का वैल्यू निकाल रहे थे तो फिर उसके बाद जस्ट मैंने पढ़ाया था मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम बताया था। मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम में मैंने क्या बताया था कि इसका कंडीशन होता है, क्या होता है कि जब लोड का रजिस्टेंस सोर्स के इंटरनल रजिस्टेंस से बराबर हो जाए तो उस केस में मैक्सिमम पावर आपका ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। सेकेंड केस बताया था कि जब ये कंडीशन फॉलो हो जाएगा तो मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र होगा, तो वो कितना ट्रांसफ़र होगा, तो मैंने ये भी बताया था कि जो मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र होगा वो होगा आपका वी टी एच का स्क्वायर बटा में four into R T H. V T H क्या है, थेवेनिन वोल्टेज, आर टी एच क्या है, थेवेनिन रेजिस्टेंस है। तो आप थेवेनिन सर्किट में कन्वर्ट कर लीजिएगा तो फिर आपको मिल जाएगा वी टी एच और आर टी एच का वैल्यू। फिर उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम पावर कितना डिलीवर हो रहा है लोड के पास वो आप कैलकुलेट कर सकते हो, है ना जी। तो, तो आसानी से, बिल्कुल आसान है, है ना। तो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट एक क्वेश्चन बात करते हैं। देखिए फिर से अगर हम लोग बात करें तो बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए राइट शॉर्ट नोट्स, अब आपको दे देगा कि शॉर्ट नोट्स, मान के चलिए चार नंबर में दे दिया कि नॉर्टन थ्योरम को एक्सप्लेन करो, तो कैसे क्या करोगे।
तो नॉर्टन थ्योरम क्या होता था, मान के चलो यही सर्किट है, ये वाला सर्किट है। अब इसमें बोला कि तुम क्या करो कि इस ये जो 20 ओम रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस हमको बताओ नॉर्टन करंट कितना होगा, या नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट बता दो 20 ओम के रेजिस्टेंस के अक्रॉस। तो मैंने नॉर्टन सर्किट में क्या बताया था कि क्या करते हैं, जिसके क्रॉस निकालना होता है उसको ओपन करके क्या कर देते हैं, शॉर्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, शॉर्ट कर देते हैं, और उसमें एक करंट मान लेते हैं, मान के चलो Norton current I N flow हो रहा है, ठीक है। और अब क्या करते हैं, इस नॉर्टन करंट के वैल्यू को कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। और फिर जिसके क्रॉस ही निकालना था उसी के क्रॉस हम लोग नॉर्टन रेजिस्टेंस का वैल्यू निकाल रहे थे, और नॉर्टन रेजिस्टेंस ही क्या होता था आपका, थेवेनिन रेजिस्टेंस होता था, याद आ रहा है। तो नॉर्टन रेजिस्टेंस वही थेवेनिन रेजिस्टेंस। तो इसके क्रॉस फिर से हम लोग क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेंगे और इसके क्रॉस आर एन का वैल्यू या फिर वही बोलिए आर टी एच का वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। फिर इसके बाद क्या करते थे हम लोग कि नॉर्टन करंट का वैल्यू निकालिए, तो इस नॉर्टन करंट को वैल्यू को यहाँ पर लिख देते थे आई एन. फिर इसके साथ जो आर एन का वैल्यू निकाला उसको हम लोग यहाँ पर कनेक्ट करते थे, और जो लोड हम लोगों ने रिप्लेस किया था, हटाया था बीस ओम को, इस बीस ओम को जोड़ देते थे, ठीक है। अब इसमें आपसे करंट पूछ देगा तो करंट का वैल्यू निकाल लीजिए करंट डिवीजन रूल लगाकर, आया सब समझ में। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को डील, डील करना है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन कट, कट नहीं होना चाहिए, कोशिश कीजिएगा कि हम कट, कट ज़्यादा नहीं करें जब क्वेश्चन बनाए तो, ठीक है, गलती ज़्यादा नहीं करें, है ना। चलिए आगे देखिए <clears throat> आर एल पैरेलल सर्किट। अब ये आर एल पैरेलल सर्किट क्या होता है जी, तो आर एल पैरेलल सर्किट भी बताया था कि बहुत आसान होता है। क्या होता है कि आर और एल के पैरेलल कॉम्बिनेशन जब किसी सोर्स के क्रॉस लग जाता है तो इस कनेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, आर एल पैरेलल सर्किट बोलते हैं, यानी आर रेजिस्टेंस एल हो गया इंडक्टेंस। तो इन दोनों के पैरेलल कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, आर एल पैरेलल सर्किट। अब इसमें फिर से वहीं जैसे आर एल सीरीज में देखते थे, क्या देखते थे कि आ, आ, क्या देखते थे हम लोग, तो वोल्टेज ट्रायंगल, करंट ट्रायंगल, फिर इन दोनों के बीच में फेज रिलेशन है ना, फिर वोल्टेज और करंट का रिलेशन कि इसमें दो करंट तो डिवाइड हो जाएगा इसमें, तो इसमें एक में आई आर फ्लो होगा, एक में I L, तो इन दोनों के बीच में रिलेशन, उसमें वोल्टेज ट्रायंगल बनता था, इसमें क्या बनेगा, करंट ट्रायंगल बनेगा, क्या बनेगा, करंट ट्रायंगल बनेगा। तो ये सभी आपको देखना रहता है, ठीक है। उसी प्रकार करंट ट्रायंगल बन गया, एडमिटांस ट्रायंगल, ये सभी आपको देखना है। उसमें इम्पीडांस ट्रायंगल बनता था, इसमें क्या बनेगा, एडमिटांस ट्रायंगल, तो वो सभी ध्यान में रखिएगा, वो सभी एक्सप्लेन कर दीजिएगा, ठीक है। अगर छः नंबर में पूछेगा, चार नंबर में पूछेगा तो आपको क्या करना है, simply R L parallel circuit का एक डायग्राम बनाकर उसमें पॉइंट को लिख देना है कि आर एल पैरेलल सर्किट क्या होता है, आर एल पैरेलल सर्किट में वोल्टेज करंट में क्या होता है, ये सभी आपको रखना है, किसको रेफरेंस रखते हैं, ये सभी ध्यान में रखना है।
आगे एक्टिव एंड रिएक्टिव पावर, तो फिर से थ्री फेज सर्किट में बताया था एक्टिव पावर क्या होता है, रिएक्टिव पावर क्या होता है ना, एपेरेंट पावर क्या होता है, तो ये सभी आपको लिखना है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट लास्ट लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, जो कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी में मैंने आपके लगभग सभी कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दिया है। देखिए इस क्वेश्चन को क्या बोला है कि by using mesh node Thevenin superposition solve the circuit. ये आपको सर्किट दिया हुआ है, आपको क्या करना है, मेश एनालिसिस, नोड एनालिसिस और कुछ थ्योरम जैसे कि थेवेनिन है, सुपरपोजिशन है, इन सभी का यूज करके आपको इस सर्किट में करेंट्स का वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो आसानी से बन जाएगा। मेश में क्या होता था कि हम लोग लूप के क्रॉस या मेश में हम लोग क्या करते थे, इस प्रकार से दो गो करंट मान लेते हैं, आई वन और आई टू करंट फ्लो हो रहा है, फिर इधर से आई वन आई टू का वैल्यू निकाल लीजिएगा, तो ये सभी भी आपका कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से बनाते थे। उसी प्रकार नोड है तो नोड पर वोल्टेज मान लेते थे, ठीक है। थेवेनिन थ्योरम जिसके क्रॉस मान लीजिए 20 ओम के क्रॉस इसमें बोला है थेवेनिन है, तो 20 को ओपन कर लेंगे, इसके cross V T H R T H निकालेंगे। उसी प्रकार मैक्सिमम पावर ट्रांसफर, तो जब V T H R T H निकल जाएगा तो वी टी एच का स्क्वायर बटा में फोर आर टी एच कर लो, तो वहाँ से तुम्हारा क्या निकल जाएगा, टोटल पावर अक्रॉस लोड। याद आया मैक्सिमम कितना ट्रांसफ़र होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, इतना मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे। Thank you.